Hello student, welcome to yet another video subhash sir classes. Student, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि किस तरीके से एक गोलीय कोश, गोलीय कोश आप समझते हैं, गोलीय कोश का मतलब होता है जैसे कोई गोला है, ठीक है, लेकिन वो अंदर से खोखला होना चाहिए, ठीक है। तो उस गोलीय कोश को अगर आपने चार्ज दिया है, ठीक है, तो उस चार्ज के बाहर और जो वितरण होगा पूरे गोलीय कोश के ऊपर, तो उसकी वजह से जो विद्युत क्षेत्र पैदा होगा, आज हम उसके बारे में चर्चा करेंगे, ठीक है स्टूडेंट। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे एक बात अगर ये है कि आपने कोई गोलीय कोश इस तरह से लिया, ठीक है, अंदर से ये खोखला है, ध्यान देने वाली बात है कि गोला है और ये खोखला है, ठीक, और चार्ज आपने दिया तो इसके बाहरी पृष्ठ पर वितरण हो गया, ठीक है। मान लीजिए चार्ज आपने क्यू दिया, सेंटर इसका ओ है, तो इस गोले, इस गोले के बाहर यहाँ पे देखिए कोई बिंदु P है, तो यहाँ पर इस पूरे गोले के कारण जो विद्युत क्षेत्र पैदा होगा इसके ऊपर, तो ऐसे कई सारे पॉइंट हो सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए यहाँ से आपने 10 सेंटीमीटर की दूरी पर खींचा, 10 सेंटीमीटर यहाँ भी हो सकता है, तो ऐसे बहुत सारे पॉइंट हो सकते हैं। तो मान लीजिए ये वाला P हो गया, फिर यहाँ से 10 सेंटीमीटर P हो गया, तो इन बिंदुओं पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी होगी, तो ये आउटसाइड पॉइंट्स हैं, ठीक है। फिर जब हम ये कैलकुलेट कर लेंगे तो हम इसके पृष्ठ पर आ जाएंगे, पृष्ठ पर कहीं पर भी, कि इसके पृष्ठ पर कितना विद्युत क्षेत्र की तीव्रता पैदा होगी। फिर जब यहाँ पे क्षेत्र आ जाए तो फिर इसके भीतर आ जाएंगे हम लोग, ठीक है। यानी कि तीन पॉइंट हम लेंगे, इस गोलीय कोश के बाहर P पॉइंट पर, इस गोले के पृष्ठ पर P डैश पर, और इस गोले के भीतर P डबल डैश पर। तो स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, इस गोलीय कोश के कारण आवेश देने के उपरांत विद्युत क्षेत्र की तीव्रता बाहर, पृष्ठ पर और भीतर, तीन बिंदुओं पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कैलकुलेट करनी है। तो चलिए शुरू करते हैं। एक समान रूप से आवेशित गोलीय कोश के कारण उत्पन्न विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, नंबर एक कहां के लिए बेटा, बाहर के लिए, बाहर एक्सटर्नल पॉइंट, पृष्ठ पर इंटरनल या on the surface, on the surface, और यह भीतर, गोलीय कोश के भीतर यानी कि इंटरनल पॉइंट पर। तो तीन पॉइंट पर हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता को कैलकुलेट करेंगे। तो अभी हम पहले शुरू करेंगे बाहर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कैसे कैलकुलेट की जाती है, ठीक है स्टूडेंट। ये गोलीय कोश है जिसका सेंटर पॉइंट ओ, इसका एक रेडियस है त्रिज्या आर। आपने इसको आवेश दिया जो इसके बाहरी पृष्ठ पर एक समान रूप से वितरित हो गया, डिस्ट्रीब्यूटेड हो चुका है, पूर्ण रूप से इसके बाहरी पृष्ठ पर वितरित हो चुका है। इस आवेश का मान Q है, केंद्र O, त्रिज्या R। अब इसके बाहर की चूंकि बात हो रही है तो हम बाहर एक पॉइंट लोकेट करेंगे, ठीक है, P, और इस P से होते हुए एक गॉसियन पृष्ठ खींचेंगे। अभी गॉसियन पृष्ठ इसलिए कि अगर आप P पॉइंट यहाँ पर है तो ऐसे कई सारे पॉइंट हो सकते हैं, तो उससे गुजरता हुआ एक गॉसियन पृष्ठ खींचेंगे, ठीक है स्टूडेंट। तो इस P से होता हुआ एक गॉसियन वृत्त हम खींचेंगे इस तरीके से। इस तरीके से हमने कल्पना करके गॉसियन पृष्ठ खींचा और ये पृष्ठ इस सेंटर से स्मॉल आर दूरी पर आपने लिया है। P पॉइंट पर एक एकांक क्षेत्रफल जैसे हमेशा आप लेते थे वो लिया, जिसकी दिशा लंबवत बाहर की ओर है, डी ए वेक्टर। चूंकि आवेश पूरे गोले में वितरित है तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता भी लंबवत बाहर की ओर ही होगी, ई। ठीक है स्टूडेंट्स, क्लियर। अब इससे मिलते हुए आप लोग जैसा कि पुराने टॉपिक्स में भी सरफेस को मिलाने के बाद यहाँ पे एक घन कोण मिलता था हमें, डी ओमेगा। तो स्टूडेंट्स, गॉस के नियम से वैद्युत फ्लक्स फाई बराबर में क्या होता है? गॉस के नियमानुसार जो वैद्युत फ्लक्स फाई ई होता है वो क्यू अपॉन एप्सिलॉन जीरो के बराबर होता है, जो कि हमारा समीकरण नंबर एक है। परंतु वैद्युत flux phi E is equal to surface integral A E vector dot D A vector होता है, ठीक है स्टूडेंट, जिसको डॉट प्रोडक्ट से हम लोग फाई ई को whole integral surface integral E D A cos theta लिखते हैं, ठीक है। अब आप इसको फिगर में अगर देखते हैं हम लोग तो ई और डी ए, ई और ये डी ए चूंकि समान दिशा में है तो इन दोनों के बीच में एंगल जीरो डिग्री आएगी, ठीक है। तो इसलिए फाई ई बराबर surface integral E D A cos शून्य डिग्री, कॉस शून्य डिग्री का मान कितना होता है स्टूडेंट, एक, ठीक है। तो इस फाई कॉस जीरो का मान एक हुआ, ई आपका इंटीग्रल से बाहर चला जाएगा, तो ए कॉस की वैल्यू एक हो गई, ई आपका बाहर इंटीग्रल से और डी ए इंटीग्रल के अंदर है, जिसका मान इंटीग्रल डी ए का ए होता है, ठीक है। पुरानी क्लास में बताया जा चुका है इंटीग्रल डी ए का मान ए। तो स्टूडेंट्स फाई ई बराबर में फाई बराबर में ई इंटू ए, ये हमारा मान आया किसका, फ्लक्स का। अब आपका फाई गॉस के नियम से यहाँ पे लिखा जा चुका है क्यू बाई एप्सिलॉन जीरो, ठीक है। तो अतः फाइव को हटा के लिख देंगे क्यू अपॉन एप्सिलॉन ज़ीरो, ठीक है, लिखा इसके स्थान पर बराबर में ई इंटू ए। ठीक है स्टूडेंट, अब ये ए क्या है? ए आपका क्षेत्रफल है। ए क्या है? क्षेत्रफल। किसका? इस गॉसियन पृष्ठ का। यहाँ पे हम लिख देते हैं गॉसियन पृष्ठ। तो ये ए क्षेत्रफल किसका बच्चों? इस गॉसियन पृष्ठ का। क्यों है इस गॉसियन पृष्ठ का? क्योंकि हम अपने पूरा कैलकुलेशन गॉसियन पृष्ठ पे ही कर रहे हैं। और इसकी दूरी आप ये देखिए कितनी है, स्मॉल आर. तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है? पाई चार फोर पाई आर स्क्वायर. ठीक है, तो Q upon epsilon zero E into four pi R square. बहुत बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कि हमें बड़ा आर लेना है कि छोटा आर. तो आप ध्यान दीजिए कि गॉसियन पृष्ठ की त्रिज्या कितनी है, आर. ठीक है, इसलिए छोटा आर लिया गया है। ओके स्टूडेंट्स, परंतु हम लोग सभी जानते हैं कि आवेश का वितरण चूंकि इस पृष्ठ पे हुआ है तो पृष्ठ घनत्व हमारा सिग्मा चलेगा। ठीक है, तो आवेश का पृष्ठ घनत्व सिग्मा बराबर क्या होता है, पुरानी क्लास में बता चुका हूं, क्यू बाई ए। ठीक है छात्रों, अब ध्यान से आप ये देखिएगा कि आवेश क्यू, ठीक है, ये क्या है, एरिया, क्षेत्रफल। तो ये क्षेत्रफल में किसका किसका क्षेत्रफल लिया जाए, तो आप यहाँ ध्यान से देखिएगा, आवेश का पृष्ठ घनत्व, आवेश का जो वितरण हुआ है बड़े वाले गोले पे या गॉसियन पृष्ठ पर नहीं हुआ है, वो छोटे वाले गोले पर हुआ है, जो मेन गोला है हमारा, जो मेन गोलीय पृष्ठ है। ठीक है, तो उसकी त्रिज्या कितनी है, कैपिटल आर। तो स्टूडेंट ए का वैल्यू फॉर्मूला जैसा कि आपको पता है चार पाई आर स्क्वायर होता है, यहाँ लिखेंगे four pi capital R square. ठीक है, दोबारा मैं बता रहा हूं, आवेश का पृष्ठ घनत्व मतलब आवेश का वितरण किस पे हुआ है, तो इस मेन गोलीय पृष्ठ पर जिसकी त्रिज्या कितनी है, कैपिटल आर, तो ए के स्थान पे फोर पाई आर स्क्वायर. ठीक है, नंबर फाइव, अब आप सिग्मा, तो स्टूडेंट्स अब ये जो फॉर्मूला आपका आया है हुआ है इसको मैं एक्सटेंड करता हूं, तो ये फोर पाई आर स्क्वायर इसके नीचे गया, तो E is equal to Q upon epsilon zero multiply four pi small R square. इसको ढंग से अगर आप लिखेंगे तो one upon four pi epsilon zero Q by R square. ठीक है, न्यूटन पर कूलाम। तो ये विद्युत क्षेत्र की तीव्रता आ गई बाहरी बिंदु पर। इसमें आपका के नहीं है, ध्यान दीजिएगा, इसमें के नहीं है, इसका मतलब इस चारों तरफ जो भी हमारा है एक तरीके से निर्वात लिया गया होगा, क्योंकि निर्वात के लिए ही आप जानते हैं के की वैल्यू क्या होती है, एक होती है। ठीक है स्टूडेंट, तो इस तरीके से ये विद्युत क्षेत्र की तीव्रता बाहर निकल गई। अब हमको निकालना है किस पर, पृष्ठ पर। ठीक है, यानी कि नंबर दो पृष्ठ पर।
तो गोलीय गोलीय कोश के पृष्ठ पर निकालना है एट सरफेस, तो आपको कुछ करना नहीं है कि आपके अब त्रिज्या स्मॉल आई के स्थान पे हमें क्या लेना है, कैपिटल आर, ठीक है, स्मॉल आर के स्थान पे कैपिटल आर। तो आप लोग स्मॉल आर को हटा के उसके स्थान पे कैपिटल आर पुट कर देंगे। इसलिए ये फॉर्मूला आपका जो ये आया था ई इक्वल टू, यहाँ देखिए one by four pi epsilon zero, ठीक है, इंटू क्यू। अब आप इसको स्मॉल आर नहीं लिखेंगे क्योंकि ये बाहर के लिए था, पृष्ठ पे आ रहे हैं तो ये पृष्ठ पे बड़ा आर चलेगा, तो आर का स्क्वायर। ओके स्टूडेंट, तो इस तरीके से हमने विद्युत क्षेत्र की तीव्रता पृष्ठ पर भी निकाल ली, one upon four pi epsilon zero Q by R. दोनों सेम ही है, बाहर निकालते हैं तो छोटा आर चल रहा है क्योंकि हमने रेडियस छोटा आर लिया है इसका दूरी, और पृष्ठ पर निकालते हैं तो बड़ा आर, सेम टू सेम है, ठीक है। अब हमारा टारगेट है कि हम इस गोले के भीतर आते हैं। मान लीजिए कि ये पॉइंट है कोई पी डबल डैश, ठीक है, पृष्ठ के लिए हमने मान लिया था पी डैश, बाहर हमारा पी। तो चलिए अब हम निकालते हैं किस पे, गोले के भीतर। चूंकि छात्रों हमारा जो आवेश दिया गया है ये क्यू, इसका वितरण सिर्फ बाहर हुआ है, यानी कि बाहरी पृष्ठ पर हुआ है, भीतर इसका वितरण नहीं है, ध्यान दीजिएगा, बाहर ही बाहर है, तो अंदर चार्ज का वितरण नहीं है, तो अंदर भीतर, ठीक है, तो चूंकि भीतर आवेश का वितरण नहीं है, अंदर नहीं आवेश का वितरण, सिर्फ बाहर बाहर है, तो इसलिए charge Q is equal to zero students. Okay, अब आपने अभी अभी देखा था फॉर्मूला हमारा था one upon four pi epsilon zero Q by R square. तो स्टूडेंट ई इक्वल टू क्या आ सकता है, जब आप क्यू का मान यहाँ पे रखेंगे शून्य तो ये पूरा मान ही आपका क्या हो जाएगा, जीरो, तो इसलिए ई की वैल्यू क्या आती है, जीरो। ठीक है स्टूडेंट, तो इसका मतलब ये हो गया कि बाहर हमारा फॉर्मूला जो ई का आ रहा था विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का one upon four pi epsilon zero Q by small R square, और जब हम इस गोले के पृष्ठ पर आते हैं तो हमारा आवेश का वितरण, आवेश के कारण उत्पन्न विद्युत क्षेत्र की तीव्रता one upon four pi epsilon zero Q by capital R square. लेकिन जब हम इस गोले के भीतर आते हैं, गोलीय कोश के भीतर आते हैं, तो आवेश का वितरण चूंकि बाहर है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता अंदर उत्पन्न नहीं होती है, इसलिए विद्युत क्षेत्र की तीव्रता भीतर शून्य होती है। तो इस प्रकार स्टूडेंट आप लोगों को बाहर पृष्ठ पर और भीतर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कैलकुलेशन करा दी गई है। आप इसको ढंग से लिख के याद करके मुझे कॉपी चेक कराइए। Thank you very much.